नमस्कार एंड वेलकम बैक. मैं MUKESH BHAKAR और हम पढ़ रहे थे इंटीग्रल कैलकुलस यानी कि समाकलन गणित। तो समाकलन गणित में हम पढ़ रहे थे DOUBLE INTEGRAL यानी कि द्विसमाकलन। तो उसमें है हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस किए थे, अब है उनके जस्ट आगे हम आज अध्ययन करेंगे। तो आइए देखते हैं क्वेश्चंस। जैसे कि हमारे पास में ये क्वेश्चन है जिसमें इन समाकलन का ये दोनों समाकलन एक दूसरे के बराबर नहीं है, ये सिद्ध करना है। तो इसको सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले एल एच एस को लेते हैं और उसका हल निकालते हैं, फिर आर एच एस लेते हैं, उसके बाद में उसका हल करते हैं। यदि दोनों बराबर मान नहीं आते हैं तो ये सिद्ध हो जाता है। तो देखो ये क्वेश्चन जैसे कि जीरो से वन एंड जीरो से one x minus y upon x plus y की पावर थ्री, और इसका समाकलन करना है dy के सापेक्ष और फिर इसका समाकलन करना है dx के सापेक्ष। तो सबसे पहले हम dy के सापेक्ष समाकलन करेंगे। तो क्या लिखेंगे भाई इसको, जीरो से वन एंड ये हो गया आपके ब्रैकेट, और उसके बाद में आप देखो x minus y upon x plus y की पावर थ्री। तो सबसे पहले तो हमें यह देखना होगा कि इसमें हम कोई सा सूत्र या फिर कुछ जोड़े कुछ घटाए ताकि इसका समाकलन हो सके। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जीरो से वन लिख दिया। अब है यहाँ पे देखे तो यहाँ पे x माइनस वन लिखा हुआ है, x minus y upon x plus y की पावर थ्री लिखी हुई है। तो सबसे पहले तो ये बात है कि x प्लस वाई और यहाँ पे हमें चाहिए x प्लस वाई या फिर x माइनस वाई, कुछ ऐसा पद आए ताकि कुछ कट जाए। तो हमने यहाँ पे क्या किया कि एक x को जोड़ दो और एक, एक x को घटा दो। तो यहाँ पे plus x minus y upon x plus y की पावर थ्री, और ये हो जाएगा dy ब्रैकेट बंद, और लास्ट में क्या जाएगा dx। तो अब देखो x और x इन दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा टू एक्स, और बाकी में यहाँ पे माइनस का x और माइनस का y बच जाएगा। तो माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा minus bracket x plus y. तो जैसे कि यहाँ पे हो जाएगा जीरो से वन ब्रैकेट, ये जीरो से वन एंड इसको लिख दूंगा मैं two x upon x plus y की पावर थ्री माइनस ये हो जाएगा x plus y upon x plus y की पावर थ्री एंड ब्रैकेट बंद, जो कि समाकलन किसके सापेक्ष करना है, dy के सापेक्ष इसका समाकलन करना है, और फिर इसका dx के सापेक्ष। पहले है dy के सापेक्ष इस पूरे का समाकलन करना है।
तो ये हो जाएगा ज़ीरो से वन और इसका समाकलन कर देते हैं। तो सबसे पहले इनमें से देखो आप, कट रहा है ना ये तो इसको काट दो पहले। ज़ीरो से one, two x upon x plus y की power three minus one upon x plus y की पावर थ्री और ये हो जाएगा पूरे का डी वाई एंड फिर डी एक्स ठीक है? अब इसका हमें y के सापेक्ष समाकलन करना है। तो ज़ीरो से वन और अब है यहाँ पे है two x upon x plus y की पावर थ्री, जो कि किसके सापेक्ष करना है? Y के सापेक्ष करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस टू एक्स को बाहर रख दें। टू एक्स को बाहर रखूँगा तो x plus Y की पावर थ्री है ऊपर चली जाएगी, तो घात में हो जाएगी माइनस में, यानी कि ये होगा x plus Y है उसकी पावर हो गई माइनस में three plus one upon two x, यहाँ पे बाहर रख दो और ये हो जाएगा माइनस थ्री प्लस वन। उससे क्या होगा कि इसकी पावर तो यहाँ पे बच जाएगी x प्लस वाई की पावर माइनस टू बच जाएगी और ये हो जाएगा माइनस टू, तो माइनस टू से ये टू कट जाएगा, तो पद है वो हमें क्या प्राप्त होगा, ये हो जाएगा x upon x plus y की पावर दो माइनस में, यही प्राप्त होगा। अब है उसके बाद में यहां से देखो आप माइनस, अब है इसकी घात है तीन, x प्लस वाई की पावर है थ्री, टू ये ये घात जाएगी ऊपर, ऊपर जाएगी तो वापस माइनस में हो जाएगी, यानी कि x प्लस वाई की पावर माइनस टू, तो minus two plus one upon minus two plus one, ये किसमें हो जाएगा one upon x plus y, और वो भी किसमें माइनस में, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। अब इसकी घात कितनी है, सॉरी लोअर लिमिट है ज़ीरो और अपर लिमिट है वन, और इस पूरे का समाकलन करना है x के सापेक्ष। तो अब देखो यहां से सबसे पहले इसको हल करते हैं, तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर एलसीएम ले लें, तो यहां से माइनस और ये आ गया x प्लस वाई का होल स्क्वायर एलसीएम, तो यहां से बचेगा माइनस का x प्लस ये x प्लस वाई, तो x प्लस वाई और ज़ीरो से वन, और यहाँ पे समाकलन ज़ीरो से वन एंड डी एक्स।
X से x कट गया, क्या बच गया? ज़ीरो से वन माइनस का y, सॉरी प्लस का y बचेगा, y upon x plus y का होल स्क्वायर और ज़ीरो से वन और dx। अब इसमें अपर लिमिट रख दें, अपर लिमिट रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा? ज़ीरो से वन और यहाँ पे बच गया one upon x plus one का whole square, one upon x plus one का होल स्क्वायर बचेगा और फिर माइनस यहाँ से ज़ीरो रखेंगे तो ये तो है आपके अपर लिमिट और यहाँ से हो जाएगा ये lower limit, zero lower limit है तो इसको यहाँ पे रखूँगा मैं ज़ीरो, तो ज़ीरो और यहाँ पे भी ज़ीरो, तो टोटली मान कितना हो गया इसका? ज़ीरो। तो यहाँ से क्या प्राप्त हुआ? One upon x plus one का होल स्क्वायर और ये क्या है? Dx के सापेक्ष इसका समाकलन करना है। तो ज़ीरो से वन और इसका कितना हो जाएगा? Minus one upon x plus one हो गया समाकलन। अब यहाँ से इसको ब्रैकेट बना दो और ब्रैकेट बना के और ये हो जाएगा ज़ीरो से वन, तो upper limit minus lower limit, तो इसको क्या लिखूँगा मैं? माइनस का one upon one plus one minus ये हो जाएगा प्लस वन अपॉन यहाँ पर क्या हो जाएगा? X का मान ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस वन वन, ये हो गया minus one upon two plus one, तो यहाँ से कितना प्राप्त हो गया? वन अपॉन टू। ये क्या है हमारे पास में? एल एच एस। ठीक है, अब हम हल करेंगे आर एच एस। तो आर एच एस क्या था? आर एच एस ऊपर देखो ये रहा, ज़ीरो से वन, ज़ीरो से one x minus y upon x plus y, और सबसे पहले है x के सापेक्ष इसका समाकलन करना है। तो मैं इसको लिखूँगा ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन ब्रैकेट ज़ीरो से one x minus y upon x plus y की पावर थ्री और dx के सापेक्ष करना है और फिर करना है dy के सापेक्ष। क्लियर है था? यही क्वेश्चन है ना, देखो ऊपर x minus y upon x plus y की पावर थ्री और dx के सापेक्ष पहले अवकलन और उसके बाद में dy के सापेक्ष अवकलन करना, समाकलन करना है। तो अब देखो यहाँ पे ज़ीरो से वन ब्रैकेट, अब है यहाँ पे हमें x के सापेक्ष समाकलन करना है, तो इसमें एक y जोड़ दो, एक y घटा दें, तो उससे क्या होगा कि ज़ीरो से वन, यहाँ पे मैंने एक y जोड़ा और एक y घटा दिया, plus x minus y upon x plus y की पावर थ्री और ये हो गया dx और ब्रैकेट बंद और ये हो गया dy। एक y जोड़ा और एक y घटा दिया, इस पर, इस समीकरण पर, इस जो व्यंजक है उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब आगे यहां से जीरो से वन हो जाएगा, ब्रैकेट जीरो से वन, और यहां से देखो आप ये हो जाएगा x और plus y, x plus y बच जाएगा यहाँ पे, तो x plus y upon x plus y की पावर थ्री माइनस यहां से बच जाएगा माइनस का two y upon x plus y की पावर थ्री और ये dy एंड ये हो गया dx। क्लियर है इतना? अब यहां से एक घात कट जाएगी तो ये कितना हो जाएगा जीरो से वन ब्रैकेट जीरो से वन और यहाँ पे बच गया ये one upon x plus y का स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा two y upon x plus y की पावर थ्री और dx के सापेक्ष ये समाकलन। ठीक है, अब आगे देखो जीरो से वन एंड यहां से इसका समाकलन करेंगे तो one upon x plus y का होल स्क्वायर, इसको मैं क्या लिखूंगा minus one upon x plus y, क्योंकि इसकी पावर दो है वो प्लस में ऊपर जाने के बाद में माइनस में हो जाएगी, तो x प्लस वाई की power minus two plus one upon minus two plus one, तो minus one upon x plus y बचेगा। अब यहाँ पे देखो आप माइनस है तो माइनस का माइनस और ऊपर आ जाएगा टू वाई, और यहाँ पे इसकी पावर है ऊपर जाएगी तो माइनस के three plus one upon minus के थ्री प्लस वन, तो ये प्लस में आ जाएगा और टू से टू कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा तो y upon x plus y का स्क्वायर और लिमिट है जीरो से वन एंड पूरे का dy के सापेक्ष समाकलन। इतना क्लियर है? यहाँ पे जो मैंने समाकलन किया है इस पर थोड़ा सा ध्यान रखना कि two y upon x plus y की पावर थ्री है तो उसको मैं ऊपर ले जाऊंगा, ऊपर ले जाने से उसकी पावर है माइनस में हो जाएगी। तो उस सूत्र के अनुसार हम क्या जानते हैं कि कोई भी संख्या है उसकी घात जो भी हो उसमें समाकलन करते समय एक जोड़ा जाता है और बटा में उसी घात में एक और जोड़ा जाता है। तो यहाँ पे x plus Y की पावर थ्री था तो इसको ऊपर ले गया मैं, तो x plus Y की पावर माइनस के three plus one upon minus के थ्री प्लस वन, तो उससे क्या होगा, ये माइनस का टू नीचे रह जाएगा और इसका स्क्वायर प्राप्त हो जाएगा, तो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस और दो से दो कैंसिल हो गए। क्लियर है भाई इतना? अब है upper limit minus lower limit, तो यहाँ पे अपर लिमिट क्या है, वन है, तो इसको यहाँ पे रखेंगे माइनस का वन अपॉन ये हो जाएगा, या फिर पहले इनका एलसीएम ले लो, एलसीएम लेने से थोड़ा सा इजी हो जाएगा ये। एलसीएम लूंगा मैं तो ये आ जाएगा x प्लस वाई का होल स्क्वायर, तो x प्लस वाई का इसमें भाग गया, तो यहां से क्या प्राप्त हुआ, x प्लस वाई प्लस यहां से बच गया y, और यहां से लिमिट क्या है, जीरो से one and d y. Clear है इतना? अब है इस माइनस को अंदर गुणा करा दो, अंदर गुणा कराऊंगा तो ये हो जाएगा माइनस का x माइनस का y plus y upon x plus y का होल स्क्वायर, तो माइनस वाई से प्लस वाई कट गया और यहाँ पे हमारे पास में लिमिट पड़ी है जीरो से वन और इस पूरे का समाकलन करना है dy के सापेक्ष। अब आगे देखो जीरो से वन और यहाँ पे हो गया ये माइनस का x upon x plus y का होल स्क्वायर और जीरो से वन एंड dy। अब लिमिट रख दूं मैं, लिमिट कहां रखेंगे भाई, यहाँ पे हम है x के सापेक्ष हमने किया ये समाकलन, तो x की जगह ही आपको इस लिमिट का मान रखना है, तो जीरो से वन और ये हो जाएगा माइनस का one upon one plus y का square, one upon one plus y का स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा, यहाँ पे जीरो है तो इस पूरे का मान कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो ये हो गया जीरो और dy के सापेक्ष इसका समाकलन करना है। अब आगे देखो, अब dy के सापेक्ष इसका समाकलन करेंगे तो मैं इसको क्या लिखूंगा, ये घात प्लस में दो है, ऊपर जाएगी तो किसमें हो जाएगी, माइनस में हो जाएगी, तो मैं इसको क्या लिखूंगा, माइनस तो पहले से है और ये माइनस और आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, plus one upon one plus y की पावर जीरो से वन, तो इसमें क्या हो जाएगा, upper limit minus lower limit, upper limit क्या है, one upon one plus one minus one upon one plus zero, यही होगा। तो ये कितना हो गया, one upon two minus one, यही रहेगा। अरे one upon one plus y की जगह मैंने रखा वन, तो वन अपॉन टू हो गया, माइनस ये हो गया वन।
तो यहाँ से जब मान निकालेंगे तो ये होगा माइनस का एक बटा दो। तो हमारे पास में आर एच एस कितना हो गया? माइनस का वन अपॉइंट टू, समीकरण नंबर दो दे दो इसको। और एक नंबर कहाँ है समीकरण? ऊपर देखो, ये रही। इसमें क्या आया था? प्लस में एक बटा दो। और इस नीचे वाली में क्या आया? माइनस का एक बटा दो। तो इससे क्या सिद्ध हो गया? L H S does not equal to R H S यानी कि जो समीकरण एक है वो समीकरण दो के बराबर नहीं है। इस तरह से जो ऊपर प्रश्न दिया गया था वो सिद्ध हो चुका है। अब देखो इसी टाइप का अगला क्वेश्चन, इसमें थोड़ा सा टाइप अलग है। इसमें क्या है कि हमारे पास में एक परवलय दिया गया है। परवलय क्या चीज होती है? दीर्घवृत्त, परवलय, वृत्त, इनके समीकरण हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ लिए हैं। अब इन्हीं से रिलेटेड है, जैसे कि आपने कक्षा बारह में पढ़ा होगा समाकलन के अनुप्रयोग। तो समाकलन के अनुप्रयोग में दीर्घवृत्त से रिलेटेड हमने क्वेश्चन पढ़े थे, परवलय से रिलेटेड भी काफी सारे क्वेश्चन पढ़े थे। तो उसमें हमने जो समाकलन होता है उसकी लिमिट निकाली थी। तो उसी प्रकार से इसमें भी पहले समा, जो समाकलन है उसकी लिमिट निकालनी है। तो लिमिट कैसे निकालेंगे? सबसे पहले तो हमें एक एक्स अक्ष और एक वाई अक्ष लेना पड़ेगा ताकि हम उस पर उस परवलय को निरूपित कर सकें। तो सबसे पहले मैंने ये ले लिया एक वाई अक्ष और ये हो गया आपके एक्स अक्ष, ये हो गया एक्स अक्ष और ये हो जाएगा। अब है सबसे पहले यहाँ पे देखो, जहाँ समाकलन का ए क्षेत्र परवलय y square equal to four a x, तो y square equal to four a x किस तरफ बनेगा भाई परवलय? एक्स अक्ष पे बनेगा। तो मैंने ये एक्स अक्ष पे परवलय बना दिया, ठीक है। सेकंड समीकरण हमारे पास में दी हुई है x square equal to four a y, तो मैंने ये कौन से पे बनेगा? वाई एक्स पे बनेगा, तो ये वाई एक्स पे बना दिया, ठीक है। इसको समीकरण को लिख दियो आप y square equal to four a x है ये तो, और ये हो जाएगी x square equal to four a y. यानी कि जो हमें मान निकालना है वो कौन से मान निकालना है? ये वाला मान निकालना है, ये वाला। इसमें यहाँ पे ए नाम दे दो और ये बी नाम दे दो बोले। तो अब देखो ये तो हो गया हमारे पास में परवलय कि एक्स अक्ष पर भी है और वाई अक्ष पर भी है, और ये हो गया मूल बिंदु जो कि जीरो जीरो होता है।
अब देखो आगे, हमारे पास में समीकरण है, जो क्वेश्चन था वो था integral of y del x, sorry d y and d x, d x d y, ये वाला है। तो यहां से सबसे पहले अपने को लिमिट्स निकालनी है। तो लिमिट्स की बात करें हम तो निर्देशांक की पहले बात करते हैं हम इस परवलय की। तो परवलय में निर्देशांक एक तो जीरो जीरो है जो कि मूल बिंदु पर है, और सेकंड वाला बात करें तो यहां से देखो आप वाई अक्ष से हमारे पास में फोर ए आ रहा है और एक्स अक्ष से भी फोर ए आ रहा है, यानी कि एक जो निर्देशांक है four a and four a, यही निर्देशांक प्राप्त हो रहे हैं हमें। तो सबसे पहले हमें जो समाकलन है उसके लिए एक्स अक्ष पर जो लिमिट्स है वो निकालते हैं और वाई अक्ष पर जो लिमिट्स है उनको निकालते हैं। तो एक्स अक्ष पर देखना भैया आप कि जब मैंने यहां पे x का मान जीरो रखूंगा, x का मान मूल बिंदु पर जीरो है तो x पे होगा फोर ए। सेकंड समीकरण क्या बनेगी, सेकंड समीकरण इन दोनों से बनेगी। तो इन दोनों से एक तो देखो y स्क्वायर इक्वल टू है फोर ए एक्स, तो यहां से y बराबर क्या आ जाएगा टू रूट ए एक्स। सेकंड वाले में यहाँ पे है x square equal to four a y, तो यहां से y का मान क्या आ जाएगा x square upon four a. आ रहा है भाई, एक ये हो गया और एक ये हो गया। तो लोअर जो लिमिट है वो ये x square upon four a and y, और अपर लिमिट क्या हो जाएगी टू रूट ए एक्स। क्लियर है? ये चीज आप लिखना चाहो तो लिख लेना, अदरवाइज आप डायरेक्टली इसको यहाँ पे लिख सकते हो। और उसके बाद में हम इस क्वेश्चन में पुटअप करते हैं। अब देखो यहाँ पे integral of y dx dy, तो सबसे पहले तो हम लिमिट्स रखते हैं। लिमिट्स पहले तो x की रखेंगे, तो x की क्या है जीरो से फोर ए, और सेकंड वाली है x square upon four a, और ये होगी टू रूट एक्स, और क्या है y dx dy। तो सबसे पहले हमें जो समाकलन है वो किसका करना है, dy के सापेक्ष समाकलन करना है। इससे x का बाद में किया जाता है और y का पहले किया जाता है। तो जीरो से फोर ए, और ये है हाँ तो ये है x square upon four a और टू रूट एक्स। अब है वाई डी वाई और इसको कोष्टक में बंद कर दियो और ये लिख दो डी एक्स ठीक है? अब y का y के सापेक्ष समाकलन करना है तो ज़ीरो से फोर ए और ये हो जाएगा y स्क्वायर अपॉन टू और x square upon four a और सेकंड वाली क्या है? Two root a x bracket बंद हो ही गया पहले से ही और डी एक्स ठीक है? अब इन लिमिट को यहाँ पे रख दें। या तो आप एक बटा दो को बाहर ले लो, एक बटा दो को बाहर ले लेंगे तो ये हो जाएगा ज़ीरो से फोर ए और यहाँ पे वाई स्क्वायर की जगह इसको रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा? Four a square a square नहीं होगा, ए एक्स होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या है? रूट। रूट है, रूट ए एक्स है और रूट ए एक्स है तो उसका स्क्वायर होगा तो एक्स ही बचेगा। माइनस यहाँ पे है x square upon four है तो एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? एक्स की power four upon sixteen a square. इसको ब्रैकेट में कर दो और डी एक्स लिमिट्स रख दी, क्वेश्चन हल हो गया। अब है यहाँ पे आप या तो इस दो को अंदर गुणा कराना चाहो तो गुणा करा सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ से आप एलसीएम लेके भी इसको हल कर सकते हो, या फिर जो भी कॉमन आ रहा है तो कॉमन ले लो। यार कॉमन नहीं लेना चाहते तो भी हम इस क्वेश्चन को आगे भी हल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो लिमिट्स रख दी, अब हमें समाकलन करना है केवल x के सापेक्ष। तो एक बटा दो और ज़ीरो से फोर है हमारे पास में लिमिट है, ये है four x minus x square, x की power four upon sixteen a square. तो यदि आप यहाँ से, यदि यहाँ से इसको एलसीएम लेके फिर हल करना चाहते हैं तो वैसे कर लें, और यदि एलसीएम नहीं लेना चाहते तो वो देख लो आप अपने हिसाब से, कैसे भी करो आंसर सेम ही आने वाले हैं। और एलसीएम ले लेते हैं तो एलसीएम होगा सिक्सटीन ए स्क्वायर, और यहाँ पे एक का भाग सिक्सटीन ए स्क्वायर में कितनी बार जाएगा, सिक्सटीन ए स्क्वायर बार जाएगा। सिक्सटीन को फिर इस चार से गुणा किया तो चौसठ ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा एक ही घात तीन एक्स माइनस एक्स की पावर फोर, और ये हो गया डी एक्स। अब है यहाँ से सिक्सटीन ए स्क्वायर है, उसको बाहर ले लूं, ये कांस्टेंट मान है, तो ये आ जाएगा थर्टी टू ए स्क्वायर, और बीच में क्या रहा फोर ए, ये हो गया Sixty four a cube x minus x की पावर फोर डी एक्स। अब हम इसका समाकलन करेंगे। तो समाकलन कैसे करेंगे? One upon thirty two a square और sixty four a cube dot x है यहाँ पे, अरे एक्स ये तो एक्स का कितना हो जाएगा? X square upon two minus x की पावर फाइव अपॉन फाइव और ये लिमिट कितनी हो जाएगी? ज़ीरो से फोर है। ठीक है, अब है ये one upon thirty two a square और यहाँ से दो से ये कितनी बार कट गया? बत्तीस बार, तो ये हो जाएगा आपके बत्तीस a cube dot x square minus x की power five upon five zero से फोर है। अब है एलसीएम लें और उसके बाद में इस लिमिट अपर लिमिट का मान रख दें ताकि upper limit minus lower limit हो जाए। तो ये हो जाएगा आपके one upon thirty two a square और इनका एलसीएम लिया तो एलसीएम कितना आ जाएगा? फाइव। तो एक का भाग फाइव में कितनी बार जाएगा? पांच बार जाएगा। पांच को फिर इससे गुणा किया तो हो गए दस और ये हो गए कितने, या फिर आप ऐसा कर लो इसका डायरेक्ट मान रख दो। डायरेक्ट मान रखना चाहे तो डायरेक्ट मान भी रख सकते हैं कि डायरेक्ट यहाँ पे फोर है तो फोर है यहाँ पे रख दो, फोर ए का स्क्वायर हो जाएगा और माइनस एक्स की पावर फाइव है तो फोर ए का पावर फाइव, वैसे भी कर सकते हैं, दोनों में एक ही बात है। और यदि आप कॉमन लेना, ये एलसीएम लेना चाहते हो तो एलसीएम ले लो। यहाँ से एक का भाग पांच बार जाएगा, पांच को फिर दस, दस और एक हासिल का लग जाएगा, पंद्रह और एक सोलह, a cube dot x square minus x की पावर फाइव जीरो से फोर है। फिर आगे one upon thirty two a square और यहाँ पे एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर की जगह क्या रखना है? फोर ए का स्क्वायर, तो one sixty a cube dot ये हो जाएगा आपके फोर, एक का सीधा एक स्क्वायर कर दें तो फोर का हो जाएगा सिक्सटीन और एक का हो जाएगा स्क्वायर, तो सिक्सटीन ए स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा आपके फोर ए की पावर फाइव और माइनस लोअर लिमिट यहाँ पे रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा क्योंकि जीरो है लोअर लिमिट, तो इसका पूरे का मान जीरो माइनस ये भी जीरो ही हो जाएगा, तो टोटली इसका मान कितना हो जाएगा? जीरो, तो अपॉन फाइव।
अब है वन अपॉन यहाँ से thirty two a square, sixteen को इससे गुणा कराएँगे तो ज़ीरो, और ये हो गया आपके नाइन्टी सिक्स, नाइन बच गए, और सोलह और नौ कितने हो गए? पच्चीस, एक की पावर फाइव माइनस, अब ये हो जाएँगे सिक्सटी फोर ए की पावर फाइव तो कितना हो जाएगा? फोर ए की पावर फाइव, यानी four a into four a into four a into ये वाला होगा अपॉन फाइव। तो यहाँ से हो जाएगा ये एक, यहाँ पे आप देखो कि एक की पावर यहाँ पे फाइव हो जाएगा और यहाँ पे भी फाइव, तो इनको बाहर ले लूँ मैं तो हमारे पास में बच जाएगा एक की power three upon thirty two, ये हो जाएगा सिक्सटी और यहाँ पे बच जाएगा माइनस, ये हो जाएगा आपके सिक्सटीन इंटू या फिर चौसठ हो जाएँगे ये, तो चौसठ इंटू ये हो जाएँगे सिक्सटीन अपॉन फाइव, इनको गुणा कर लो तो ये a cube upon thirty two ये हो गए माइनस फोर और नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सिक्स और सिक्स कितने हो गए? One hundred twenty four upon five. अब इनमें से माइनस निकालो, a cube upon thirty two ये हो जाएँगे सिक्स और यहाँ से फाइव बच गए तो थ्री और फिर फाइव यहाँ से फाइव और ये हो गया वन अपॉन फाइव। तो यदि आप ये लिखना चाहते हो तो ये लिख लो और अदरवाइज़ यदि गुणा करना चाहते हो तो गुणा कर लेना। ये हो जाएँगे thirty six a cube upon thirty two into five. यदि किसी पाड़े से कट रहे हैं तो काट दो दो से कट रहे हैं, चार से कट जाएँगे तो चार से ये कट गया आठ बार और ये कट जाएगा बारह और तीन हो गए आठ और ये हो जाएँगे तीन सौ चौरासी बार। यदि फिर भी दो से और कट रहा है, चार से कट रहा है तो ये कट जाएगा चार से दो बार और ये कट जाएगा नौ और नाइन्टी सिक्स बार और फिर दो से ये कट जाएगा आपके चार and eight, forty eight a cube upon five. ये इस तरह से क्वेश्चन है वो हल हो गया है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं ना, तो उनको पहले आपको लिमिट्स निकालनी है, लिमिट्स निकालने के बाद में इस क्वेश्चन को हल करना है, ठीक है। तो अब है कई बार आपके दीर्घवृत्त से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं। तो दीर्घवृत्त की समीकरण क्या होती है, X square upon A square plus Y square upon B square equal to one जो भी है, या फिर वृत्त का समीकरण देखें X square plus Y square equal to R square हो, तो इनमें भी आपको यही करना है। सबसे पहले जो हमारे पास में इंटीग्रल जो समाकलन दिया गया है उस समाकलन की लिमिट्स को निकालना है और फिर उस क्वेश्चन में अपने को रखना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफी है। और जो हमारे DOUBLE INTEGRAL है उसमें पार्ट फर्स्ट है जो एक्सरसाइज है उसके लगभग मैंने क्वेश्चन करा दिए हैं, एक दो जैसे कि दीर्घवृत्त से रिलेटेड है तो उसमें एक आपके इस तरह का चिन्ह आएगा जिसको बोलते हैं गामा। तो इस गामा के बारे में मैंने आपको बोला था, लेकिन इसका अर्थ क्या है और इसका यूज कैसे होता है वो हम नेक्स्ट क्लास में पढ़े पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही काफी है, धन्यवाद।